क्या आप जानते हैं कि अमिता बच्चन की फिल्म कूली में एक सूपर हिट गाना था जिसे फिल्म से लास्ट मुमेंट में हटा दिया क्यों? चलिए इस पर बात करते हैं क्या आप जानते हैं शो में आपने सुना ये गाना याद आया कि ये गाना तो अमिता बच्चन की फिल्म कूली का टाइटल सॉंग है लेकिन गाना थोड़ा डिफरेंट है न? हाँ ये उस गाने का सैड वर्जन है जो फिल्म मेकर मनमहण देशाई फिल्म के क्लाइमेक्स में यूज करना चाते थे लेकिन हालात कुछ बदल गए और गाना रिकॉर्ड करने के बात भी फिल्म से हटा दिया गया क्यों? चलिए इस पर बात करते हैं दरसल फिल्म के कहानी के हिसाब से फिल्म के क्लाइमेक्स में अमिता बच्चन मर जाते हैं और उस शॉट के लिए फिल्म डारेक्टर मनमोहन देशाई ने कूली के टाइटल सॉंग का सेड वर्जन रिकॉर्ड किया था जो क्लाइमेक्स सीन के साथ बहुत पहतरीन सूट करता लेकिन फिल्म के शूटिंग के दोरान अमिता बच्चन एक फाइट सीन में बुरी तरह गायल हो गए और उन्हें छे महिने के लिए हॉस्पिटल में एड्मिट होना पड़ा हम सब जानते हैं वो अमिता बच्चन की जिंदेगी का एक बहुत ही दुखत अनुभव था जब शे महिने के बाद भगवान ने उनके फैंस की प्रातना सुनी और अमिता बच्चन को एक नई जिंदगी मिली इसलिए जब अमिता बच्चन ठीक हो गए और फिल्म की शूटिंग कुछ महिनों के बाद शुरू की तब फिल्म डिस्टुबिशन का मानना था कि अगर अमिता बच्चन को फिल्म में मरता हुआ दिखाया गया तो दर्शक नाराज होंगे और फिल्म फ्लॉप हो सकती है डिस्टुबिटर्स के डिमांड पर मनमोहन दिसाई ने फिल्म के क्लाइमेक्स को रिशूट किया और अमिता बच्चन को फिल्म के अंत में ना सर्फ जिंदा रख एक और एडिशनल सीन भी शूट किया जहां अमिता बच्चन दर्शकों से बोलते हैं मैं तो चला गया था लौट आया हूँ आप सब लोगों की दुआ से सच में लोगों की दुआओं ने अमिता बच्चन को एक नई जिन्दगी और फिल्म कूली भी सूपर हिट रही थैं जार नहीं इंस्टेंट एंटेटेंमेंट के लिए फिल्मी शॉट्स है सही डाउनलोड कीजिए शॉट मनोरेंजन एप अब ये उपलब्ध है एंड्रॉइड और आयोस में